अधियासिक जीत के बाद आज दिल्ली आ रहे है योगिया अधितनाथ कल्चे शुरू होगा संसत बजट सत्र का दूसरा भाग कुरोना से मिली राहत के चलते एक ही साथ चलेगी दोरों सत्रों कारवाई अच्छी देव गोडा ने दिया बयान कहा किसान अंदोलन की वज़ह से पंजाब में हारी कॉंग्रेस जनता ने दिया आपको मौका चुराओं में कार्डर को मौका देगी बीजेबी दस सीटों पर आने दलों से आये नेताओं को उतारने के तैयारी होली के बाद घोशित होगी उम्मीदवारों की सुची उत्रप्रदेश में विधान सभा चुराओं के नतीजों को आये दो दिन बीच चुके हैं प्रदान मंतरी नरेंदर मूदी और पार्टी के साथ बैठक में सरकार की रूप रेखा तयार करेंगे सूत्रों के मताबे कि यूपी में इस बार चार मुख्य मंतरी बना सकती है राज़पाल को स्तीफा सौपने के बावजूद अब तक यूपी में नई सरकार के गठन का एलान नहीं हुआ है वहीं कहा जा सकता है कि यूगी का शपत गरहन होली के बाद 21 मार्च को हो सकता है साल 2017 में बीजेपी के इतिहासिक जीत के बाद यूगी ने 19 मार्च के दिन मुख्य मंतरी पद की शपत ली थी लेकिन इस बार क्योंकि 17 और 18 मार्च को होली है और 19 मार्च को मलसी नामांकन की आखिरी तारीक है इसके यूगी आरितनाथ 20 मार्च को शपत लेने की अटकले है संसत के बजट सत्र का दूसरा भाग कल से शुरू होने जा रहा है दूसरे भाग में आम बजट और वित्ते विध्यक को पारित करवाना सरकार की सबसे बड़ी प्राथ मित्ता होगी सत्र के पहले भाग में दोनों सद्नों की कारवाही अलग-अलग समय पर चलती थी दोनों सद्नों की कारवाही अपने परामपरागत समय यानि सुभा 11 बज़े शुरू करने का फैसला किया गया है दोनों सद्नों की कारवाही का समय सुभा 11 बज़े से दोपहर 1 बज़े तक और फिर दोपहर 2 बज़े से शाम 6 बज़े तक तै किया गया है तो वहीं पंजाब विदानसवाज चुनाओं में बीजेपी और कॉंग्रेस को पीछे छोड़ते हुए आम आधी पार्टी ने प्रचंड जीत हासल की है आम आधी पार्टी के जीत के बाद पंजाब में कॉंग्रेस की हार क्यों हुई इस पर पूर्व प्रधान मंत्री एचली देवगोडा ने बड़ा बयान दिया है एचली देवगोडा ने कहा है कि राज्य में कॉंग्रेस की विवलता के कारणों में किसान आंधोलन और कॉंग्रेस पार्टी की आंतरिक समस्या शामल है उन्होंने कहा कि पंजाब में कॉंग्रेस के आंतरिक कलह के कारणी आप और दूसरे दलों को अच्छा मौका मिल गया देवगोडा ने कहा कि पंजाब में कॉंग्रेस की वज़ाए जनता ने आमादी पार्टी को मौका दिया ये इस बात को दर्शाता है कि वहाँ के लोग बीजेपी को नहीं चाहते हैं बीजेपी विधान परिशत चुनाओं की स्थानिय निकाई शेत्र सदस्य चुनाओं में अपने काडर को मौका देखिए वहीं करीब 10 सीटों पर सपा सहीत अन्य दलों से आए नेताओं को तारने की तयारी है पार्टी होली के बाद परिशत चुनाओं के लिए उमिद्वारों की सूची घोशित करेके विधान परिशत में स्थानिय निकाई शेत्र की 36 सीटों पर चुनाओं के लिए 15 से 22 मार्च तक नामांकर दाखिल किये जाएंगे 9 अपरेल को मतदान होगा 2016 में हुए चुनाओं में 36 में से 33 सीटों पर सपा के उमिद्वार जीते थे और तीन निर्दलियों के खाते में पैथे बीजेपी ने इस बार करीब 6 महिने पहले से परिशत चुनाओं की तैयारी शुरू कर दी है सपा के 7 सरस्यों को बीजेपी में शामिल कराया गया है पृताब गड़ के दहला मौग गाय घाट रोड पर सड़क हाथसा हो गया जहां पर ट्रक और बाइक में जोड़दार भिड़न थोगे जिसके चलते बाइक सवार गंभी रूप से गाय हो गया गड़्टा की सूचना इस्थानिया लोगों ने पुलिस को दी जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने घायलों को मेडिकल अस्पताल में भरती कराया जहां पर उसके हालत गंभीर बनी हुई है वहीं पुलिस ने ट्रक को अपने कबजे में ले लिया है राय बरेली में कॉंग्रेस की सभी सीटों की हार के बाद कॉंग्रेस जिलाधिक्ष पंकज तिवारी ने अपने पत से स्तिफा दे दिया है बतारे हैं कि राय बरेली कॉंग्रिस का गढ़वाना जाता है वहीं विदान सभा चुनाओं में कॉंग्रिस की सभी छे सीटों पे हार के बाद कॉंग्रिस के पदाधिकारियों में हड़कम बच गया है तो ऐसे में जिलाधिक्ष ने भी इस्तिफा दे दिया है राय बरेली से खबर आपको बता रहे हैं जहां पर राय बरेली में कॉंग्रिस की सभी सीटों में हार के बाद कॉंग्रिस के जिलाधिक्ष पंकच तिवारी ने अपने पद से स्तिफा दे दिया है तो पांच राज्यों में मिली कॉंग्रेस को हर के बाद अब हड़कर की सिति है कॉंग्रेस में और ऐसे में जगा जगा से पदाधिकारियों के द्वारा स्तीफ़े की खबरे भी सामने आ रही हैं जिसे आफरा तफ्रीम अच गई वहीं घटना की सूचना पूलिस और फाइर बिगेट की टीम को दिक कई जिसके बाद मौके पर पहुँची पूलिस और फाइर बिगेट की टीम ने कड़ी मशककत के बाद आग पर काप अपाया और यह बताया जा रहा है कि आग गैस सिलेंडर के फटने की वजह से लगी गटना में किसी भी तरह की जन्हानी नहीं होई है पतेपुर के गाजेपुर थाना शेत्र में प्रेम प्रसंग के मामले में पुलिस की तरफ से घानी मे लाई गए यूवक ने चौकी के अंदर फास ही लगा ली जसके बाद पुलिस महत्मे में हडकम मच गया और यूवक के हालत बिगडने के बाद पुलिस करमियों ने उसे जिला अस्पिताल में इलाज के लिए भरती कराया जहां डॉक्टरों ने यूवक के हालत नाजुक देखते हुए उसे कानपूर के लिए रह फर कर दिया है परिजनों ने पुलिस कर्मियों पर यूवक के साथ मारपीट का रूप लगाया है, हालत बिगडने पर बिना परिजनों को सूचना दिये, उसे इलाज के लिए कानपुर ले जाने की बात कही है अप्लिकेशन दिया, उसको अरेश्ट कर लिया गया, तिन चाल दिन बाद, लड़का पुलिस कस्टडी में था, चार दिन बाद, उसे थर दिगी इतना ज्यादा दिया गया, कि जिदरी बार खाना देने आओ, और उता था कि पुलिस मुझे माट डालेगी, पता नहीं कि इस का बंदा ले रहे, अंतों गत्ना आज सुबह जानकारी हुई कि यहां उसके साथ गत्ना हो गई, क्या हुआ है, आज अभी लोगों खत्राम सा देखा, तो है नहीं सब पुलिस के अंदर, लोगों ने बताये कि साथ इससे जांक्रमानिक पोचिस की गई, और वो इसको पेर जीला चाहत अस्पिताल ले गए, गटना नव तस बजे सुबह की है, लेकिन यहां सियो साथ का कहना है, कि वो कानपू सदर्व हैलक में जिन्दा है, लेकिन हमें नहीं लग रहा कि जिन्दा है, क्योंकि नव बजे की गटना है, परिवार को पोई जानकारी, पुली ज़ार नए दी जाएगी, तो यार उके एक छोटे से बिक ले कहीं जाएगा नहीं न्यूस वर्ल्ड इंडिया पर ख़बरों का सलस्टा लगातार जादी है, अट जीले यूनिवर्सिटी, वी मेक दे वे, वी इंस्पायर, वी आर फामिली बाउंड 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 अगर आप हैं किड्नी जैसे गंबीर बीमारी छे परिशान तो मत हो ये हरान, नाडा में इस्तित है पश्ची मुत्र परदेश का एक मात्र ऐसा डालेसिस रिसर्च सेंटर जो आपको करता है आदुनिक तकनीकी से भरपू चिकत्सा सेवा परदान, जी हां रीना केर डालेसिस रिसर्च सेंटर ही तो है, जो अस्पताल के लावा घर पर भी डालेसिस की बहतरीन सुईदा, बहुत कम खर्च पर उपलप करा है. ये सब होता है विश्वस्थ नें चिकत्सा विशेशक्या डॉक्ट्र अनिल परशाद भट की निगरानी में, अब बड़ोर अनिल परशाद भट्र विश्वपशिद ऐसे डॉक्टर है, जो बड़े-बड़े चिकत्सा संस्तानों में ना जाने कितने लोगों को नहीं जिन्दगी दे चुके हैं तो गवराएं नहीं किड्नी जैसी गंबीर बिमारियों का डट कर सामना करें और रिनाग्याट डालेसिस रिसर सेंटर में अपना किड्नी का इलाज करा है विदान्ता एक ऐसा सेक्षिंग संस्थान जहां होता है पहतर सिक्षा का सही समाधान सिविल सर्विसेस एक्जाम हो या फिर डिफेंस सर्विस एक्जाम यहां सिविल सिख्षा की बार्युक्यों से रूपर उखराती अर्शना यादफ कपूर कोई भी बच्चा कोई भी छाप आई एस जैसे एक्जाम की तैयारी या पीसी जैसे एक्जाम की तैयारी से वंचित ना रह जाए हमारे संस्थार से स्विक्षा पाकर कई बच्चे यूपी और उत्राखट सरकार के अलग अलग विभागों में अचिस्तर पर अपनी सेवाय दे रही हैं My name is Himani Pathak and I qualified PCS, UK PCS 2012 and I am currently serving as Assistant Commissioner for Canaan Sugar Department and I just want to express my gratitude and wishes to Amit Sir and Arshana Ma'am for their venture Vedanta Good afternoon everyone, my name is Shivani Tripathi, I am posted as Assistant Commissioner of State Tax with Government of Uttarakhand When I started preparing for civil services, I joined Vedanta under the guidance of Amit Kapoor sir So then let's look at this topic, today I will give you admission and do your dream of IIS PCS Vedanta, an exclusive IIS Institute of Tehradun, Uttarakhand 11-A, Neembuwala, Opposite, RIMC Main Gate, Garhi Cant, Tehradun, Mobile No. 93197-00579 तो ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है, बुलिटिन में आगे बढ़ेंगे रिशिकेश में शामपूर पुलिस चौकी शेतर के लकड़ घाट के पास ट्रेक्टर ट्रॉली का पहिया चड़ने से एक चार मासूम की मौत हो गई है वहीं ये पूरी वार्दा सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई, घटना से परिजनों में कोहरा मच गया घटना की सूचना परिजनों ने पुलिस को दिया, जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पुस्ट मौटम के लिए भेज दिया ट्रेक्टर ट्रॉली को कबजे में लेकर चालक से पूचताच की जा रही है जो ट्रेक्टर ट्रॉली की चपेट में आकर महसुम की मौत हुई है इसके बाद पुलिस ट्रेक्टर ट्रॉली को कबजे में लेकर अब फिलाहल चालक से पूचताच कर रही है जैसे वो टैक्टर आ रहा था था ने टैक्टर वाल तो आगे निगल लेकिन वो एकदम ट्रोली के नीचे आगी लगी और नीचे गिरी उपर से टैर पिडिया उसके यही के यहीं सिए जानबूच के जानबूच के तो हुई नहीं पिचार है पर हादसा है यह पर यह किसी की पिच्वी साथ अकल को हमारे भी बच्चे एकदम आते हैं ननीताल काला ढूंगी मार्ग भजून के पास एक वाहन के देर खाई में गिरने से वाहन चालक घाया रूखिया पुलिस ने कड़ी मशक्कत के बाद चालक को वाहन से बाहर निकाला और इलाज के लिए राजके बीडी पांटे अस्पताल भेज दिया तस्वीर आप देख सकते हैं ननीताल की तस्वीर दिखा रहे हैं जहां पुलिस का रेस्क्यो आपरेशन आप देख सकते हैं तो बता देए कि पूरा मामला दरसल ननीताल के काला ढूंगी मार्ग बजून के पास का है जहां देर रात एक वाहन खाई में गिर गया इसके बाद पुलिस की रेस्क्यो टीम ने वाहन चालक को बाहर निकाला है इसको इलाज के लिए राजके बीडी पांडे स्पताल में भीच दिया गया है श्रीनगर अलकरंदा नदी में बने श्रीनगर जल विद्यूत परियुजना की शक्ती नहर से शौव मिलने से संसनी साल के परियुजना में कारेरत कर्मियों ने पुलिस को नहर में शौव मिलने की सूचना दी थी सूचना पर मौकें पर पहुँची एसडियारफ ने शौव को निकाला खीरती नगर कुतवाल चेंदर बहान सिंग अधिकारी ने बताया कि अभी तक शव की सिनाख्त नहीं हो पाई है शव 10 से 15 दिन पुराना बताया जा रहा है और उसकी उम्र खरीब 25 से 35 साल के बीच बताई जा रही है उन्होंने बताया कि शव की सिनाख्त के लिए सभी जिलेवे पुलिस थानों में फोटो भेज दी गई है 75 घंटे बाद शव का पोस्पॉर्टम किया जाएगा उतरकाशी में भागी रती नदी के तेज भाव से एक हिरन बह गया था जो कि बहते हुए भागी रती नदी के बीच में फस गया वही घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुँची वन विभाग की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद हिरन का सफल रेस्क्यू किया और उसे सकुषल जंगल में छोड़ दिया है रुड़की में पुष्कर सिंग धामी के लिए प्रदीब बत्रा की तरफ से सीट छोड़ने वाले बयान के बाद कॉंग्रिस के प्रदेश उपाध्यक्षे सचिन गुपता ने पुष्कर सिंग धामी को खुली चेताव नी दी है उन्हेंने कहा अगर वो रुड़की सीट खाली होने पर चुनाओ लड़ते हैं तो उन्हें 10,000 से अधिक मतों से पराजित करेंगे सचिन गुपता ने ये भी कहा कि कॉंग्रिस पार्टी के वो समर्पित कारे करता हैं अगर पार्टी ने उन्हें मौका दिया तो पुष्कर सिंग धामी के सामने चुनाओ जरूर रड़ेंगे पुष्कर सिंग धामी जो पूर मुक्यमंती बीजे भी किते हैं उन्हें इलेक्शन लड़ाने के लिए हुए हैं अभी ही दौरा कॉंग्रेस के जो बुवन कबारी हैं उन्होंनी 6000 उपर से वोटों से उन्हें अराया है और हम ये कहना चाहेंगे कि अगर हमारी पार्टी ने मुझे मुझे मौका दिया तो उनके खिलाफ इलेक्शन मैं लड़ूंगा लुड़की से और आप मान कर चलें कि यहां से 10,000 वोटों से कम से कम वो आर कर जाएंगे ये पार्टी जो इसे भी मौका देगी उसे हम यहां से इलेक्शन लड़ाएंगे और हम एक बार और फिर इनके मुझे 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 को यहां से कम से कम 10,000 वोटों से अरा कर बेज़ेंगे सिदात नगर में जीत के जश्ट में एक वीडियो सोशल मीडिया पर तीजी के साथ वाइरल हो रहा है यह वाइरल वीडियो दस मार्च की शाम सिदात नगर जिले के दुमरिया गंज विधान सभा के दुमरिया गंज चौराहे का बताया जा रहा है वाइरल वीडियो में डुमरिया गंज विधान सभा से सभा के टिकेट पर चुनाओ जीते सैदा खातून के काराले के बाहर हजारों समर्थकों कोई, भीड खटा कोई इस भीड में कुछ लोग एक विशेश पार्टी के साथ साथ विशेश थर्म के नारे लगा रहे थे कुछ लोगों का कहना है कि वाइरल वीडियो में पाकिस्तान जंदावाद के नारे लगाए जा रहे हैं वहीं इसको लेकर शेतर में काफी तनाव की सित्री गिए तो पार्टी कैडिडिट के जीत के बाद इस तरह से समर्थकों ने धर्म विशेश के नारे लगाए जिसको लेकर आप बावाल मचा हुआ है क्योंकि ये वीडियो अप सोशल मीडिया पर खासा वारल है लेकिन आपको बताने कि कहते हैं कि विद्या के मंदिर में गुरू से बड़ा भगवान नहीं होता लेकिन क्या हो जब वो गुरू ही हैवान मन जाए तस्वीर आप देख सकते हैं कुछ ऐसा ही मामला बरेली के फरीद पुर्थारा शेत्र में देखने को मिला जहां पर एक सिक्षक की छात्रा से अश्लील हरकत करने पर जम कर पिटाई की गई सिक्षक को पीटते हुए शेहर में घुमाया गया इस वीडियो को आप देख सकते हैं इस पामले का वीडियो सोशल मीडिया पर फिलाल आपको बतारें कि बहुत तेजी के साथ वारल हो रहा है सिक्षक के खिलाफ कई धाराओं में मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है हमेरपूर के जिला नयायले में राच्ट्रे लोक अदालत का आयोजन किया गया है जिसमें विवादत मामलों की सुनवाई कर मामलों को निस्तारित करवाने का प्रयास किया क्या लोक अदालत में बैंकों की तरह से नयायले परिसर में कैंप लगाकर लोगों की समस्याओं के निस्तारण की बात कही कही रास्त्य लोग अदालत में सैक्ड़ों की संख्या में पहुँचकर लोगों ने अपनी समस्याईं सुनाई लोगों की बीच की लडाईयां हमेशा के लिए खतम हो जाती हैं उनके मन मिल जाते हैं आगे आने वाली परिशानियों से वो बच जाते हैं और आज जब इस भागारम में ही मैंने लोगों को समझाने का प्रयास किया है मुझे लगा है कि इसका काफी अच्छा रिजल्ट निक जांजगीर चांपा जिले के माल खरोदा थाना शेतर में दिन दाहाडे बदमाशों ने एक छोटे बच्चे का परहंड कर लिया बच्चे के उमरे ढ़ाई साल बताई जा रही है आठ तारीख को दो बच्चे घर के बाहर रेत में खेल रहे थे तबी वहां से एक बच्चा जिसकी सूचना परिजरों ने पुलिस को दी जिसके बाद पुलिस ने लगाता च्छान भी की लेकिन अभी तक बच्चे का सुराव नहीं मिला है जिससे बच्चेों के परिजरों का रो रोकर बुरा हाल है परिजर लगाता शाषन प्रशासन से बच्चे के सकुशल वापस के लिए गुहार लगा रहे हैं तो 36 गड़ के जांजगी चांपा का ये पूरा मामला है जहां बदमाशों ने एक बच्चे का परहंट कर लिया जिसके बाद अब परिजनों का रो रोकर बुरा हाद है कनोज में पुराणे विवाद को आसानी से निप्टाने के लिए लोक अदालत का आयोजन किया गया था को आविश्यक दिशाने देश दे दिये गए है तो फिलाल कलेस बुलेटेन में इतना ही बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बनी रहेगा न्यूज वर्ल्ड इंडिया के साथ शुक्रिया